Hello friends, welcome to sahosoft solution. Sahosoft में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी JavaScript कोडिंग इंटरव्यू क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है, जिसमें आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how to find average of numbers in the numbered array. तो अगर आपको एक एरे दिया गया है, उसमें बहुत सारे नंबर्स हैं और आपको बोले जाए कि इसका एवरेज निकाल के दिखाइए, तो आप कैसे करेंगे? ठीक है। सो, इसके पहले आप सबसे पहले क्या करेंगे इंटरव्यूअर को इसमें देखिए आप डिवाइड करिए इस क्वेश्चन को, तो आप क्या करेंगे, पहले उससे बताएँगे कि हम एवरेज क्या होता है। ठीक है, तो देखिए एवरेज क्या होता है कि, कि अगर आपको कोई भी एक नंबर दिया जाए, ठीक है, आप उसको कैलकुलेट करेंगे, उसका सम निकालेंगे और अगर आप उसको उसकी लेंथ से डिवाइड करेंगे तो आपको उसका एवरेज मिल जाएगा। देखिए तो यहाँ पे लिखा हुआ है average is calculated by adding a group of numbers and then dividing by the count of those numbers. उन नंबर का जितना भी सम आएगा, जितना भी काउंट है, लेट सपोज एरे की लेंथ हमारी पाँच है, one two three four five elements है उसके, तो उसका काउंट ऑफ नंबर्स क्या हो गया, फाइव। ठीक है, उससे हम उसको डिवाइड कर देंगे। तो देखिए एग्जाम्पल दिया है average of two three three five seven and ten. तो यहाँ पे टोटल कितने नंबर है, one two three four five six. ठीक है, तो इन सबका सम अगर हम करेंगे तो इस आएगा थर्टी। तो थर्टी डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, इसकी लेंथ कितनी है टोटल, कितने नंबर्स हैं हमने काउंट किए थे सिक्स, तो थर्टी को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो एवरेज क्या आ जाएगा, फाइव। ठीक है, इस तरीके से आप एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद आप देखिए JavaScript आपको लेवरेज देता है, आप कुछ भी यूज करके, बहुत सारे मेथड्स हैं, तरीके हैं, आप उनको यूज करके एरे का एवरेज निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम यूज करेंगे रिड्यूस मेथड। तो आप जो भी मेथड यूज कर रहे हैं आप उसको डिफाइन करेंगे उसके बाद। सो, अगर आप रिड्यूस मेथड यूज कर रहे हैं तो आप बोलेंगे कि we will use reduce method. Um, using arrays reduce method we can combine elements of the given array, ठीक है, एंड गेट द सम। सबसे पहले हम ये काम करेंगे क्यों हम, क्योंकि आपने उसको डिवाइड किया है स्टेप पे। देखिए एवरेज निकालना है तो हमने यहाँ पे बताया दो चीजें चाहिए, <clears throat> एक सम चाहिए और दूसरा लेंथ चाहिए एरे का। तो सम कैसे निकालेंगे हम, रिड्यूस मेथड से, अभी हम देखेंगे आगे। उसके बाद then आप बोलेंगे get the length of the given array, वो आपको एरे डॉट लेंथ करके इजीली मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम थर्ड स्टेप करेंगे, divide the total sum with the length of the array to get the average, simple. ठीक है, ठीक है, तो आप इसके बाद इंटरव्यू को और एक्सप्लेन कर सकते हैं कि रिड्यूस मेथड क्या होता है। ठीक है, देखिए हमने यहाँ पे लिखा भी है एरे डॉट रिड्यूस। देखिए सिंटेक्स है इसका क्या है कि एरे डॉट रिड्यूस करके उसके बाद वो क्या क्या हो लेता है, एक कॉल बैक फंक्शन जिसके अंदर हमको दो चीज़ें पास करनी पड़ती है, एक्यूमुलेटर और करेंट वैल्यू। ठीक है, एक्यूमुलेटर और करेंट वैल्यू, और ये एक इनिशियल वैल्यू आपको देनी पड़ती है, ये जो कि ऑप्शनल है। ठीक, ये हम आपको पहले भी बता चुके हैं अपनी वीडियोस में। तो देखिए कॉल बैक फंक्शन को आप फिर डिफाइन कर सकते हैं फर्दर इसको ब्रेक करके कि क्या the function to execute on each array element. If call back function क्या होता है, जो कि हर एक एलिमेंट के एरे के हर एक एलिमेंट पे एग्जीक्यूट होता है। ठीक है, it takes, और ये तो देखिए बताया अभी दो चीज़ें लेता है, एक्यूमुलेटर और करंट वैल्यू। तो एक्यूमुलेटर क्या करता है, it accumulates the call back return values. ये अभी आपको हम करके दिखाएंगे कि एक्यूमुलेटर क्या होता है। ठीक है, ये अभी आप समझिए क्या करता है, ये ये एक्यूमुलेट करता है वैल्यू, इकट्ठी करता है वैल्यू एक जगह पे। ठीक है, करंट वैल्यू तो जैसे जैसे हमारा एरे ट्रेवर्स होता जाएगा वो नेक्स्ट वैल्यू देता रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट वैल्यूज पे जाता रहेगा, तो वो उसकी लेट सपोज पहले पे गया है तो, तो पहला एलिमेंट उसकी करंट वैल्यू, उसके बाद पहले के साथ उसका कैलकुलेशन पूरा हो गया, वो नेक्स्ट पे जाएगा तो नेक्स्ट सेकंड पे जाएगा तो सेकंड उसकी उसके समय करंट वैल्यू हो जाएगी एंड सो ऑन। ठीक है, कहाँ तक जाएगा, पूरे एरे के लेंथ तक का, जितनी भी लेंथ होगी उतने एलिमेंट्स तक वो पूरा ट्रेवर्स करेगा। ठीक है, इनिशियल वैल्यू तो हमने बोला था इनिशियल वैल्यू जो होती है एरे की वो ऑप्शनल होती है। ठीक है, value that will be pass to call back on first call, if not provided the first element act as the accumulator on the first call and call back won't execute on it. ठीक है, अगर आप इनिशियल वैल्यू दे रहे हैं तो तो वो लेगा, नहीं तो एरे का जो भी आपने पहला एलिमेंट होगा वो उसको एज ए इनिशियल वैल्यू लेगा। ठीक है, इस बात को आप इंटरव्यूअर को एक्सप्लेन करिएगा इस तरीके से। ठीक है, चलिए अब चलते हैं हम अपने कोड की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक फाइल बना दी है एच टी एम एल की। सिंपल, हम क्योंकि JavaScript है तो हम उसको स्क्रिप्ट टैग के अंदर रखेंगे। तो हमें यहाँ पे क्या निकालना है, एक अरे दिया है उसके अंदर नंबर्स दिए होंगे आपको और उसको आप, आपको उनका एवरेज निकालना है। तो हम उसको तोड़ेंगे, सबसे पहले हम उसका सम निकालेंगे एरे का, फिर हम उसकी लेंथ निकालेंगे, फिर सम से सम को हम डिवाइड करेंगे लेंथ से, तो हमारे एवरेज मिल जाएगा। तो आ, सबसे पहले लेट्स सपोज हमको एक एरे दिया है ये, ठीक है, अब हम इसका क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा स्टेप है हम इसका सम निकालेंगे। तो सम निकालने के लिए हमने बोला था हम रिड्यूस मेथड यूज करते हैं। क्या मेथड यूज करते हैं? Reduce method. ये रिड्यूस मेथड क्या करता है, दो चीजें लेता है। देखिए, एक <clears throat> कॉल बैक फंक्शन लिया, तो हमने बोला था एक क्या लेता है, एक्यूमुलेटर लेता है, ठीक है, और current value, previous value plus current value. तो यहाँ पे ये हमारा पूरा एक्यूमुलेटर, ये एक्यूमुलेट होता रहेगा यहाँ पे। तो अभी आप दीजिए इसको ए कॉमा बी, कुछ भी दे सकते हैं। फिर फैट एरो फंक्शन, ठीक है, ए सम निकालना है तो हम क्या करेंगे, ए प्लस बी। फिर इनिशियल वैल्यू हमने बोला था इनिशियल वैल्यू लेगा, तो देखिए इनिशियल वैल्यू हम क्या करेंगे, जीरो, क्योंकि वन में सबसे पहले जीरो ऐड होगा तो आपको वन ही मिलना चाहिए, इसलिए हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं, जीरो ले रहे हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे सम को कंसोल करके भी आप स्टेप वाइज भी करके देख सकते हैं, ठीक है। हम कंसोल डॉट लॉग करेंगे सम, देखिए one two three four five six, तो आपका आ, आंसर क्या आना चाहिए, ट्वेंटी वन। इन सबको एक्यूमुलेट होके क्या आ रहा है, ट्वेंटी वन, ठीक है। देखिए अब हम एक, सम तो आ गया, अब हमें क्या निकालना है, इसका एवरेज। तो एवरेज डिवाइड क्या होता है, सम को डिवाइड करते हैं लेंथ से, तो अब हम हमें इसका एरे का लेंथ निकालना पड़ेगा। तो हम एक वेरिएबल ले लेते हैं, ठीक है, लेंथ ले लिया, तो क्या हो जाएगा, एरे, एरे क्या है हमारा, नंबर डॉट लेंथ। देखिए कंसोल डॉट लॉग, आप इसको भी प्रिंट करा के देख सकते हैं। लेंथ देखिए, लेंथ क्या आ गई मेरी सिक्स, कितने एलिमेंट्स है मेरे यहाँ पे, one two three four five six. तो फाइनली अब हमें निकालना है एवरेज, ठीक है। तो हम आ, एक और कांस्टेंट ले लीजिए, सॉरी एवरेज। तो फॉर्मूला क्या था हमारा, सम डिवाइडेड बाय लेंथ, ठीक है। आप इसको फिर से कंसोल करा के देखिए तो आपको मिलेगा इसका एवरेज। तो six sorry twenty one divided by six, तो आपको क्या आना चाहिए, थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। बहुत इजी है। सो, देखिए हमने आपको दो चीज़ें बताई थी कि क्या होता है। सबसे पहले वो एक्यूमुलेटर लेता है, कहाँ पे एक्यूमुलेटर लेता है, यहाँ पे हमारा ये जो ए प्लस बी है तो इसमें सॉरी ये जो ए कॉमा बी है, इसमें ए हमारा क्या है, एक्यूमुलेटर है, ठीक है। इसको हम देखेंगे, देखिए आप यहाँ पे सोर्स पे जाके आप यहाँ पे डिबगर लगा के चेक कर सकते हैं, ठीक, जो हम बोलना चाह रहे हैं। सो, आप अब क्या करिए, आप इसको रन करके देखिए। देखिए हमारे नंबर्स क्या हैं, यहाँ पर आप मिल गए one two three four five six, तो सिक्स मतलब ये पूरी आपकी लेंथ मिल गई, ठीक है। अभी यहाँ पे आप इसको होवर करेंगे ये नहीं चलेगा, आपको इसको चलाना पड़ेगा, नेक्स्ट स्टेप में डालना पड़ेगा आपको, ठीक है। देखिए इनिशियल वैल्यू ए की मेरी क्या आ गया, ए के ऊपर होवर करिए जीरो, ठीक है, और बी की वन आ गई, तो ये जो जीरो है ये ए में असाइन हो गया और वन जो है हमारा बी में असाइन हो गया। तो ए प्लस बी हमारा क्या आना चाहिए वैल्यू वन, जीरो प्लस वन वन। तो नेक्स्ट अगर आप करिएगा तो आपको ए की वैल्यू क्या मिलेगी यहाँ पे, देखिए नेक्स्ट चलिए, यहाँ पे ए में क्या एक्यूमुलेट होके आ गया, अब देखिए वन, क्योंकि जीरो प्लस वन वन हो गया, एक्यूमुलेट हुआ। बी, बी नेक्स्ट चलेगा, बी को क्या मिलेगा टू, तो ठीक है टू मिल गया। अब हम नेक्स्ट चलेंगे तो ए प्लस बी, ए की वैल्यू क्या है मेरी वन, बी की वैल्यू क्या है टू, तो ए प्लस बी हमारा क्या आना चाहिए थ्री आना चाहिए, ठीक है। आप नेक्स्ट चलिए, ठीक है, ए की वैल्यू नेक्स्ट करिए, देखिए वन प्लस टू थ्री, ठीक थ्री, तो अब ए में मेरा क्या एक्यूमुलेट हो गया थ्री, और बी में मेरा क्या अब नेक्स्ट थर्ड एलिमेंट में चलेगा तो तीन आना चाहिए, देखिए थ्री आ गया, ठीक। अब हम आगे चलेंगे तो ये दोनों एक्यूमुलेट होके ए प्लस बी कैलकुलेट होके थ्री प्लस थ्री कैलकुलेट होके ए का ए में एक्यूमुलेट हो जाएगा वो, जो कि क्या होगा सिक्स। अब मैं नेक्स्ट आगे चलूंगी तो ए की वैल्यू मेरी आनी चाहिए सिक्स और फिर बी में नेक्स्ट एलिमेंट असाइन हो जाएगा फोर, ठीक है। देखिए ए की वैल्यू सिक्स, बी में फोर असाइन हो गया। तो इसी तरीके से ये आगे चलता रहेगा और हमारी पूरी वैल्यू जो है हमें कैलकुलेट होके आ जाएगी हमारी सम जो कि है ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये इस तरीके से होता है, आप इंटरव्यूअर को इस तरीके से डीबगर लगा के भी आप दिखा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। सो आई होप आपको ये, उम, समझ में आया होगा कि आप, अ, एरे का, गिवन एरे का, अ, एवरेज कैसे निकालेंगे अगर आपको नंबर्स दिए हैं तो, और आई होप आप इस, इस तरीके से इंटरव्यूअर को एक्सप्लेन करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो आप प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.